हेलो स्टूडेंट, आज हम देखेंगे three phase full wave uncontrolled and controlled rectifier. आज मैं केवल ये दो ही टॉपिक्स को कवर करूँगी क्योंकि इसके बाद फिर हमारे क्लास टॉपिक बचेगा इस यूनिट का, तो that I will cover in the next lecture. तो इसमें देखिए, this is the circuit for the full wave rectification three phase. Three phase में जैसे मैंने आपको हाफ वेव रेक्टिफायर्स बताया था थ्री फेज में लास्ट क्लास में, तो हाफ वेव का बाइफर्केशन हमने इस बेसिस पे किया था कि वहाँ पर एक बार में एक ही डायोड या थायरिस्टर वर्क कर रहा था। यहाँ पर एक टाइम में at a time two thyristor या दो डायोड कंडक्ट करेंगे, ठीक है। तो इसमें जो हम आ, इसका सर्किट देखेंगे तो देखिए यहाँ पर तीन लेग्स है, हर लेग में दो थायरिस दो डायोड्स कनेक्टेड है। चूँकि ये अनकंट्रोल्ड rectifier है इसलिए यहाँ पर हमने सिर्फ डायोड को कनेक्ट करके रखा है और हर एक फेज से हमने इन तीनों लेग्स को कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पे जो नंबरिंग है वो आप देखिए इस तरीके से करना है, D one, D three, D five upper diodes है और लोअर डायोड्स में आपको थ्री का डिफरेंस रखना है। मतलब यदि ये डी वन है तो D one, one plus three कितना हो गया, फोर हो गया, तो इसकी नंबरिंग करोगे आप D four. Three plus three कितना हो गया, सिक्स, तो इसको नंबर दोगे आप डी सिक्स। और ये फाइव है तो बस एक डी टू बचा तो इसको माइनस कर देना, माइनस थ्री करोगे तो आपको टू मिल जाएगा। तो इस तरीके से हम D one, D three, D five upper group के थायरिस्ट डायोड्स होंगे और four six two lower group के होंगे। अब ये नंबरिंग जो है वो हमने इस तरीके से इसलिए करी है क्योंकि जब हम इनका सीक्वेंसिंग करेंगे कंडक्शन का तो आ, हमें बहुत ज़्यादा याद नहीं रखना पड़ेगा। इनका जो सीक्वेंस होगा वो D one, D two, D three, D four, D five, D six इस तरीके से ये कंडक्ट करेंगे। तो इसलिए हमने इसकी नंबरिंग इस तरह टाइप से करी है, बाकी और कोई रीज़न नहीं है इसमें। इसमें ये भी याद रखना है कि सेम लैग के कोई भी दो डायोड साथ में कंडक्ट नहीं करेंगे। उनका कंडक्शन मतलब D one, D four, D three, D six और डी फाइव, डी टू ये कभी भी साथ में कंडक्ट ना करें। यदि ये साथ में करेंगे तो हमारी जो सप्लाई है वो शॉर्ट सर्किट हो जाएगी, ठीक है। तो these are the some basics of the circuit. अब देखिए इसमें कंडक्शन किस तरीके से होगा। इसमें जो कंडक्शन करने का जो टाइम पीरियड होगा वो इसमें भी वही होगा कि देखिए जब यदि ये टर्मिनल पॉजिटिव है, suppose this A is positive, तो मैक्सिमम पॉजिटिव पे जब ए होगा तब डी वन इसके साथ कनेक्टेड है तो डी वन कंडक्ट करेगा। जब मैक्सिमम पॉजिटिव पे बी होगा तो डी थ्री कंडक्ट करेगा और जब मैक्सिमम पॉजिटिव पे सी होगा तो डी फाइव कंडक्ट करेगा, ठीक है। अब D four, D six, D two कब कंडक्ट करेंगे? ये जबकि ये वाले फेसेस हमारे ए बी सी फेसेस जो है वो मैक्सिमम नेगेटिव पे होंगे, तो फोर तब कंडक्ट करेगा जब ए मैक्सिमम नेगेटिव पे होगा, सिक्स तब कंडक्ट करेगा जब बी मैक्सिमम नेगेटिव पे होगा, और सी तब कंडक्ट करेगा, मतलब डी टू तब कंडक्ट करेगा जब सी मैक्सिमम नेगेटिव पे होगा। तो जो आपके लोअर ग्रुप के डायोड्स है वो नेगेटिव ग्रुप के डायोड्स कहलाते हैं, क्योंकि ये एसी सप्लाई की नेगेटिव वेव्स के लिए कंडक्ट करते हैं, और अपर साइड के जो डायोड्स है वो पॉजिटिव ग्रुप के डायोड्स कहलाते हैं, क्योंकि ये थ्री फेज सप्लाई की पॉजिटिव वेव्स के लिए कंडक्ट करते हैं। क्योंकि जब ये पॉजिटिव होगा तो डी वन आपका फॉरवर्ड बायस में होगा, लेकिन जब ए नेगेटिव होगा तो डी फोर फॉरवर्ड बायस में होगा। तो इस तरीके से पॉजिटिव हाफ में भी कंडक्शन होगा और नेगेटिव हाफ में भी कंडक्शन होगा। अब इसमें एक बार में दो डायोड कंडक्ट करेंगे, एक पॉजिटिव ग्रुप का डायोड होगा और दूसरा नेगेटिव ग्रुप का डायोड होगा। ओके, और इसमें जो कंडक्शन करने का डिफरेंस होगा वो जो पॉजिटिव ग्रुप के डायोड्स हैं, मतलब D one, D three, D five, इनके बीच का डिफरेंस वन ट्वेंटी डिग्री होगा। मतलब डी वन जब कंडक्ट करेगा तो उसके वन ट्वेंटी डिग्री के बाद डी थ्री करेगा, फिर इसके वन ट्वेंटी डिग्री के बाद डी फाइव करेगा। लेकिन इसी तरीके से आपके पॉजिटिव ग्रुप में भी होगा, लेकिन जो स्विचिंग होगी वो हर सिक्सटी डिग्री पे होगी। इसको हम देखते हैं कैसे होगी। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमारा जो ए है वो मैक्सिमम पॉजिटिव पे है और इसी टाइम पे जो मैक्सिमम नेगेटिव में है वो बी है, ठीक है। तो ए से कनेक्टेड कौन है? ए से कनेक्टेड डी वन है और बी से कनेक्टेड कौन है? बी से कनेक्टेड हमारा डी सिक्स है। तो जो नेगेटिव ग्रुप का है वो डी सिक्स कंडक्ट करेगा और जो पॉजिटिव ग्रुप का है वो डी वन कंडक्ट करेगा। तो इस तरीके से कंडक्शन कौन कर रहा है? डी वन, डी वन से लोड, लोड से डी सिक्स, और इस तरीके से हमारा सर्किट कंप्लीट हो रहा है। तो आउटपुट हमें जो मिलेगा वो कितना मिलेगा? चूँकि वन ए से कनेक्टेड है और सिक्स जो है वो बी से कनेक्टेड है, तो आउटपुट होगा वी ए बी। क्लियर हुआ? एक, एक कंडक्शन और देख लेते हैं। ये देखिए, मान लो अब आगे बढ़े हम, तो इस पॉइंट पर ए तो पॉजिटिव पे है, लेकिन इसके बाद जो बी था वो आपका ऊपर चला गया और मैक्सिमम नेगेटिव में कौन आ गया आपका? सी आ गया। तो सी से कौन कनेक्टेड है? सी से हमारा डी टू कनेक्टेड है और ए से कौन कनेक्टेड है? डी वन कनेक्टेड है। तो कंडक्शन जो होगा वो डी वन कंडक्ट करेगा और डी टू कंडक्ट करेगा। तो सर्किट कैसे होगा कंप्लीट? ए से लेकर हम डी वन गए, डी वन से लोड, लोड से D two and then C. तो इस तरीके से सर्किट कंप्लीट होगा। तो आउटपुट में हमें क्या मिलेगा? वी ए सी, क्योंकि ए के क्रॉस जो वोल्टेज है और सी के, ए सी के क्रॉस जो वोल्टेज है वो लोड के क्रॉस अपेयर हो रहा है, तो आउटपुट क्या होगा? वी ए सी। और थोड़ा सा हम आगे देखते हैं, तो अब देखिए ए जो है वो नेगेटिव में चला गया, बी जो है वो पॉजिटिव में चला गया और सी अभी हमारा मैक्सिमम नेगेटिव में। इस पॉइंट के बाद सी पॉजिटिव जाएगा तो मैक्सिमम नेगेटिव में ए आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो आउटपुट मिलेगा मुझे बी और सी से जो कनेक्टेड है, बी से कौन कनेक्टेड है? बी से हमारा डी थ्री कनेक्टेड है और सी से कौन कनेक्टेड है? डी टू कनेक्टेड है। तो यहाँ पर कौन से डायोड्स कंडक्ट करेंगे? D two and D three, और ये प्रोसेस होती जाएगी और वोल्टेज क्या मिलेगा? वी बी सी। तो यहाँ पे किसने किया था? डी वन और डी सिक्स ने, सिक्स ऑफ हुआ तो डी वन डी टू ने, फिर आपका डी वन ऑफ हुआ तो डी टू डी थ्री ने, फिर D three D four, D five D six, D six D one, और इस तरीके से आपका जो आउटपुट है वो आपको मिलता जाएगा। मतलब V A B, V A C, V B C, V B A, V C A, V C B, इस तरीके से आउटपुट वोल्टेज मिलेगा। तो अब यहाँ पर देखिए ये जो वेव फॉर्म है वो पूरी एक साइकिल कितने डिग्री पे कंप्लीट करी? 360 डिग्री पे। तो 360 डिग्री के बीच में हमें कितनी पल्सेस मिल रही है? हमें मिल रही है one two three four five six. तो इस rectifier सर्किट को हम कहते हैं it's a six pulse rectifier. इसको क्या बोलते हैं हम? सिक्स पल्स rectifier, या इसको बी सिक्स rectifier भी कहते हैं। बी सिक्स मतलब ये ब्रिज rectifier है और सिक्स पल्स rectifier है। तो it is also known as a B six diode rectifier. Okay, तो समझ में आया? इसमें एक बार में दो डायोड्स कंडक्ट करते हैं, एक पॉजिटिव ग्रुप का डायोड होता है, एक नेगेटिव ग्रुप का डायोड होता है। अब इसमें जो आपका कंडक्शन हो रहा है, जैसे वी ए बी वोल्टेज मिल रहा है, वो हमें कितनी देर के लिए मिल रहा है? वो हमें सिक्सटी डिग्री के लिए मिल रहा है। फिर हमें अगेन ये सिक्सटी डिग्री के लिए मिल रहा है। लेकिन देखिए यहाँ से यहाँ तक डी वन और यहाँ से यहाँ तक डी वन और डी सिक्स कंडक्ट कर रहे थे। फिर जब डी सिक्स ऑफ हुआ तो डी वन और नेगेटिव ग्रुप का डी टू कंडक्ट करने लगा, ठीक है। फिर वन ऑफ हुआ तो डी टू और डी थ्री कंडक्ट करने लगा। तो हो क्या रहा है इसमें? इसमें देखिए वन इस सिक्सटी डिग्री के लिए कंडक्ट कर रहा है, फिर अगेन ये वन दूसरे सिक्सटी डिग्री के लिए कंडक्ट कर रहा है, मतलब एक पर्टिकुलर एक डायोड वन ट्वेंटी डिग्री के लिए कंडक्ट कर रहा है। तो लेकिन स्विचिंग किसके बाद हो रही है? हर 60 डिग्री के बाद हो रही है, ठीक है। तो इसलिए जो पल्सेस हमें मिल रही है 60 60 डिग्री के ड्यूरेशन में मिल रही है, लेकिन कंडक्शन जो कर रहा है एक डायोड, चाहे वो पॉजिटिव ग्रुप का हो चाहे वो नेगेटिव ग्रुप का हो, वो 120 डिग्री के लिए कंडक्ट कर रहा है। ओके, अब यही सिमिलर ऑपरेशन जो है वो हम थायरिस्टर के साथ भी देख लेते हैं। अब, अब यदि इसमें हम, अ, सारे डायोड्स को थायरिस्टर से रिप्लेस कर देते हैं तो हमें three phase full converter controlled bridge rectifier मिल जाता है। और, अ, this three phase input supply is connected to the again terminal A B C and the load is connected across the output terminal. तो थायरिस्टर के साथ भी सर्किटरी यही है। यहाँ पर भी मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इसको नंबरिंग करेंगे 135 पॉजिटिव ग्रुप के एस सी आर और इसको करेंगे आप 4 6 एंड 2, क्योंकि यहाँ के ऑपरेशन के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि हमने ये नंबरिंग ऐसे क्यों की है, ठीक है। अब अगेन देखिए, यहाँ पर यदि मेरा डायोड है तो वो यहाँ से कंडक्शन शुरू कर रहा है, तो यहाँ पे यहाँ से हम लाइन लेके गए और एक डॉटेड लाइन हम यहाँ से लेके गए, तो डायोड के केस में इतना कर रहा है। मतलब कि अगेन जब थायरिस्टर का केस आ जाएगा तो आपका जो अल्फ़ा होगा, मीन्स फायरिंग एंगल होगा, वो हम इस 30 डिग्री के बाद ही मेजर। ये जो सर्किट है ये अगेन हम इसमें वो वाली कंडीशन लगा सकते हैं कि ये सर्किट चूँकि इसमें थायरिस्टर्स कनेक्टेड हैं तो from alpha to sorry alpha 0 से लेकर 90 डिग्री तक यदि आप रखेंगे तो this circuit will work as a rectifier, और 90 से 180 डिग्री के बीच में this circuit will work as a inverter circuit. तो यदि हम अल्फ़ा इक्वल टू 0 डिग्री रखेंगे तो जो हमारे एस सी आर से 1 2 3 they, they will be, uh, they will behave like diodes. And यदि हम, uh, टी वन को ट्रिगर करें omega T is equal to 30 degree पे, टी टू को करें 90 डिग्री पे और टी थ्री को करें 150 डिग्री पे एंड सो ऑन। तो इस तरीके से यदि हम करते जाएँगे तो ये, अ, सर्किट जो है वो सिमिलर टू डायोड सर्किट की तरह ही बिहेव करेगा। लेकिन यदि मान लो कि मेरा अल्फ़ा मैं 60 डिग्री पे करना चाहती हूँ, मान लो कि मेरा अल्फ़ा जो है वो 60 डिग्री में रखना चाहती हूँ, it means कि मुझे टी वन को कितने डिग्री पे ट्रिगर करना पड़ेगा, मुझे टी वन को ट्रिगर करना पड़ेगा 30 प्लस 60 डिग्री पे, क्योंकि 30 पे तो वो डायोड की तरह कंडक्ट कर रहा है, लेकिन यदि अल्फ़ा 60 डिग्री है तो it would be 30 plus 60 degree. It means मुझे टी वन को 90 डिग्री पे ट्रिगर करना पड़ेगा। समझ में आया? ऐसे ही जो टी टू है वो टी टू, क्योंकि इसके बाद टी टू को आपको मतलब एस सी आर टू को कंडक्ट करना है, तो एस सी आर टू कब कंडक्ट करेगा, S C R two conduct करेगा ninety degree plus sorry sixty degree, ठीक है, and so on. T three कब करेगा, टी थ्री करेगा one fifty degree plus sixty degree. तो इसमें जब भी हमको अल्फ़ा को कंसिडर करना है, अल्फ़ा पे उसको ट्रिगर ऑन करना है, तो थर्टी के साथ प्लस करके हम उसे करेंगे और हर इसमें जो स्विचिंग करेंगे वो हम आफ्टर सिक्सटी डिग्री करेंगे, यदि अल्फ़ा मुझे सिक्सटी डिग्री रखना है तो, ठीक है। और जो पॉजिटिव ग्रुप के एस सी आर है इसको हम अगेन पॉजिटिव पल्सेस के लिए कंडक्ट कराएँगे और जो नेगेटिव ग्रुप के थायरिस्टर्स हैं उनको हम नेगेटिव साइकिल्स के लिए कंडक्ट कराएँगे। और हर दो जो पॉजिटिव ग्रुप के एस सी आर है उनको हम वन ट्वेंटी डिग्री के इंटरवल पर ट्रिगर करेंगे। Similarly negative group S C Rs would be fired within the interval of one twenty degree, but S C R from both the groups are fired at an interval of sixty degree. तो सिमिलर जैसे डायोड rectifier का था वैसे ही हमारा थायरिस्टर rectifier का होगा। और at any time two S C Rs will conduct, one from the positive group and other from the negative group. And it here diode में तो ऐसा नहीं हो पाता है, वो सीक्वेंसिंग जो मैंने आपको बताई थी D one D two D, D one D two D two D three D three D four, इस तरीके से ही होगा, क्योंकि जैसे ही नेगेटिव में वोल्टेज जाएगा वैसे ही डी वन आपका टर्न ऑफ हो जाएगा, या जैसे ही आपका पॉजिटिव में वोल्टेज जाएगा for the negative group, negative group का थायरिस्टर टर्न ऑफ हो जाएगा। लेकिन थायरिस्टर में क्या होगा, थायरिस्टर के केस में वन और टू मान लो कंडक्ट कर रहे हैं, और अब हमने क्या किया, टू के बाद वन के बाद थ्री को ट्रिगर करना है, तो यदि थ्री और वन के बीच में थोड़ा भी डिफरेंस रहा तो sometimes it may be happen कि सेम लेग के थायरिस्टर साथ में कंडक्ट करने लगे। तो इस चीज़ को अवॉइड करना पड़ेगा हमें कि, या हमें इस चीज़ को इंश्योर करना पड़ेगा कि सेम लेग के थायरिस्टर्स कभी भी साथ में कंडक्ट ना करें, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ और है कि हमको इसके एवरेज वोल्टेज और एवरेज वोल्टेज आरएमएस वोल्टेज की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो इसको हम किस तरीके से करेंगे, इसमें सिंपल जब हमें कंट्रोल रेक्टिफिकेशन के लिए करना है तो माइनस थर्टी से, अ, मतलब माइनस थर्टी प्लस अल्फ़ा से प्लस थर्टी प्लस अल्फ़ा तक हम, अ, इसको इंटीग्रेट कर देंगे हमारे V M sine omega T को। और, अ, सिंपली आप सिर्फ थ्री, अ, थ्री अपॉन पाई रखना है और उसको आपको इंटीग्रेट कर देना है, तो you will get the, uh, value of that voltage. Okay, so I think, uh, it is clear to all. और I will send you the notes also. Last time मैं आपको भेज नहीं पाई थी, but this time I will definitely surely send you. And, uh, in next class we will study the last topic of this chapter. Thank you.